कोरोना का संक्रमण लगातार बढ़ता जा रहा है। तीसरी लहर में लगातार मरीज संक्रमित आ रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ है डिप्टी सीएमएचओ प्रीतम सिंह जी। हम इन्हीं से जानते हैं कि कितने संक्रमित आ रहे हैं और किस तरह से चल रहा है सर।
आ, जिस तरह से देखा जा रहा है केस निरंतर जोधपुर में और राजस्थान में बढ़ते जा रहे हैं। आ, अभी जोधपुर में एक्टिव केस का आंकड़ा चार हज़ार तीन सौ चौवालीस है, आ, जिसमें करीब इकसठ जो मरीज हैं वो प्राइवेट और गवर्नमेंट हॉस्पिटल कोविड डेजिग्नेटेड जो हॉस्पिटल्स है उसमें भर्ती हैं। आ, सभी स्टेबल हैं, कुछ चार पाँच मरीज हैं जो ऑक्सीजन पे भी हैं, आ, जिसके साथ जोधपुर में दो डेथ्स भी हो चुकी है। और निरंतर प्रशासन चिकित्सा विभाग द्वारा जो कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग है वो की जा रही है, सैम्पलिंग ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाई जा रही है और बिल्कुल चिकित्सा विभाग जल्द से जल्द जितने ज़्यादा केसेस निकल पाएंगे कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग से निकाल के उनको आइसोलेट करके इस चेन को तोड़ेगी।
नहीं, जिस, जिस तरह से आप आइसोलेट कर रहे हैं, जिस तरह से जो पेशेंट अधिकतर जो घर पे हैं उनमें क्या सिम्टम्स हैं, उनको हॉस्पिटलाइज क्यों नहीं किया जा रहा है, क्या है सर?
नहीं, बिल्कुल जो पेशेंट होम आइसोलेशन में पेशेंट्स हैं बहुत ही माइल्ड सिम्टोमेटिक पेशेंट है, इसीलिए उन्हें होम में रखा गया है। अगर वो कोई भी मरीज को ज़्यादा दिक्कत होती है या किसी तरह के सिम्टम्स ज़्यादा बढ़ जाते हैं, सांस में तकलीफ होना या ऐसा होता है, तो उनको तुरंत उसी वक्त हॉस्पिटल में शिफ्ट कर दिया जाता है। घर में जो मरीज हैं बहुत ही माइल्ड सिम्टम्स वाले हैं, जिनको सिर्फ जुकाम, खांसी और माइल्ड फीवर की तरह सिम्टम्स आ रहे हैं, उनको मेडिकेशन भी प्रोवाइड करवाई जा रही है विभाग द्वारा और उनकी मॉनिटरिंग भी व्हाट्सएप ग्रुप बनाया गया है। हर जो पॉजिटिव पेशेंट आते हैं उस एरिया में एक व्हाट्सएप ग्रुप के तहत उनको जोड़ लिया जाता है, जिनके तरह उनकी मॉनिटरिंग की जाती है। किसी भी तरह की तकलीफ होने पर तुरंत उनसे संपर्क करते हुए उनको अगर हॉस्पिटल शिफ्ट कराना पड़े या और भी कोई अगर उनको तकलीफ है तो उस पर उनको देखा जाता है।
नहीं, जिस तरह से ओमिक्रॉन के कितने पेशेंट अभी अपने यहाँ पे हैं सर?
हाँ, ओमिक्रॉन के अगर देखा जाए तो अभी तक जो रिपोर्ट प्राप्त हुई है उसमें करीब करीब तीस मरीज जो हैं वो ओमिक्रॉन पॉजिटिव पाए गए हैं, जिनके सिम्टम्स जयपुर भेजे गए थे, उसमें से तीस मरीज की रिपोर्ट आई है, वो ओमिक्रॉन से पाए गए हैं। सभी पेशेंट्स जो हैं वो रिकवर हो चुके हैं, उनकी नेगेटिव रिपोर्ट आ गई है, आइसोलेशन लगभग जब सबका समाप्त हो चुका है। और जैसे केसेस देखा जाए तो हम ये मान के ही चलें कि केसेस बढ़ रहे हैं, तो इसमें ओमिक्रॉन को देखना और ओमिक्रॉन के बारे में बात करना ये भी जायज़ है। लेकिन अभी हमारा फोकस जो है वो पॉजिटिविटी रेट को देखते हुए जिस तरह से केस बढ़ रहे हैं तो हम लगातार सैम्पलिंग और कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग पे ज़्यादा से ज़्यादा जोर दे रहे हैं। इसके साथ ही जो नौ जोन जोधपुर में बनाए गए हैं, उन नौ जोन में हमने containment zone, micro containment zone बनाए हैं। जिस जगह पे पाँच या पाँच से अधिक कोई एक ही जगह पे अगर पॉजिटिव पेशेंट पाए जाते हैं तो वहाँ पे इंसिडेंट कमांडर्स जो प्रशासन द्वारा इंसिडेंट कमांडर बनाए गए हैं, चिकित्सा विभाग और पुलिस प्रशासन मिलके वहाँ पे माइक्रो कंटेनमेंट जोन बना दिए। जोधपुर ज़िले में एट प्रेजेंट में तीस माइक्रो कंटेनमेंट जोन जो कि।
सत्ताईस तो जो जोधपुर शहरी इलाकों में हैं और तीन जो हैं ग्रामीण में हैं।
नहीं, जिस तरह से जैसे शहर की बात करें, आपने सत्ताईस बताया, इसमें से कौन से क्षेत्र ज़्यादा है जहाँ पर पॉजिटिविटी आई है?
जैसे कि जोन वाइज अगर हम बात करें तो जो मधुबन जोन है, जहाँ पे यूपीएससी कुड़ी, झालामंड और मधुबन है, वहाँ पे केसेस अभी ज़्यादा हैं और पॉजिटिव रेट उस एरिया में ज़्यादा है। कंटेनमेंट जोन वहाँ बनाए गए हैं और जल्दी ही हम उस पर और कोई ना कोई एक एक्शन प्रणाली बनाते हुए उस एरिया में कैसे हम ज़्यादा से ज़्यादा केस बढ़ने से रोक सकें, उस पर कार्य किया जाएगा।
नहीं, जिस तरह से अभी जो पॉजिटिव आ रहे हैं, इनमें किस तरह के सिम्टम्स आ रहे हैं?
जो पॉजिटिव हैं अभी, जैसा कि मैंने आपको बताया कि चार हज़ार तीन सौ चौवालीस जो आंकड़ा है, उसमें से सिर्फ जो साठ मरीज़ हैं वही हॉस्पिटल में एडमिट हैं। तो इस तरह से देखा जाए तो सिम्टम्स बहुत ही माइल्ड हैं, दो तीन दिन तक सिम्टम्स रह रहे हैं, वो भी बहुत ही माइल्ड है। जैसे फीवर भी आ रहा है तो दो दिन का है, खांसी जुकाम भी है तो वो भी माइल्ड है, मेडिकेशन से ठीक हो जा रहे हैं। तो इस पॉजिटिविटी में ये एक अच्छी खबर है कि हॉस्पिटलाइजेशन कम है।
ये थे डिप्टी सीएमएचओ जिन्होंने बताया कि पॉजिटिविटी तो है लेकिन उनमें खतरा नहीं है। कारण क्या है कि इसमें जो सिम्टम्स है इस कोरोना के वो थोड़े हल्के आ रहे हैं। जोधपुर से करणपुरी, ABP news.
ABP news Aapko Rakhe Aagey.